हेलो फ्रेंड्स, ये किचन का बोर्ड है और इसके सामने बर्तन का स्टैंड लगा हुआ है और इस साइड आप देखो किचन का यहाँ पे exhaust fan लगा हुआ है। किचन में जो गर्म हवा रहता है या फिर धुआँ रहता है उसे बाहर निकालने के लिए exhaust fan लगा हुआ है। हम exhaust fan को ऑन करते हैं आप और आप इसका आवाज़ सुनना, ये कितना ज़्यादा आवाज़ करता है। चलिए अब हम इसे ऑफ कर देते हैं। इस किचन में जो exhaust fan लगा हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करता है और किचन का स्मॉल साइज होने के कारण इसका आवाज़ और भी ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो इसके आवाज़ को कम करने के लिए हमें इसके इसका जो स्पीड है उसे कम करना होगा। तो इसीलिए हम यहाँ पे एक रेगुलेटर, fan regulator लगाएंगे ताकि इसका स्पीड कम हो जाए और उससे इसका आवाज़ भी कम हो जाएगा। तो सबसे पहले इसका हम सारा वायर निकाल लेंगे और उससे भी पहले हमें इसमें जो सप्लाई आ रहा है उसका वायर को हम निकाल देंगे, यानी कि मेन बोर्ड से जो सप्लाई आता है उसे हम बंद कर देंगे। अब हम यहाँ पर एक fan regulator लगाएंगे, ये हेवेल्स का fan regulator है, इसे भी हम यहाँ पर लगाएंगे। यहाँ पर हमें दो स्क्रू मिल जाता है इसे यहाँ पर टाइट करने के लिए, और ये हम मार्केट से परचेज किए हैं दो सौ रुपया में। तो इसी के साइज़ का हमें यहाँ पर कट करना होगा। इसके बोर्ड में हम ड्रिलिंग मशीन से इसे कट कर देंगे। और सबसे पहले उससे पहले हम यहाँ पे इसको नाप लेंगे हम कितना बड़ा यहाँ पे काटना है। अब हम किस तरीक़ा से इसे काटते हैं आप देख लेना और उसी तरीक़ा से आप इसे कट कट कर सकते हो। हम पेंसिल के द्वारा नोट कर दिए कि हम कितना बड़ा यहाँ पे कट करना है। हम एंगल ग्राइंडर की मदद से इसे हम कट करेंगे और एंगल ग्राइंडर की मदद से जब भी इसे कट करो तो आप यहाँ पे लोहा का काटने वाला ब्लेड यूज कर सकते हो या फिर दीवार को काटने वाला ब्लेड यूज कर सकते हो। लकड़ी को काटने वाला ब्लेड यहाँ पे यूज नहीं कर सकते हो। यदि लकड़ी को काटने वाला ब्लेड यूज करोगे तो ये खराब हो जाएगा, ठीक से नहीं कटेगा। इसे हम इसका जो बगल का जो फ्यूज है उसे हम खोल लेते हैं ताकि ये आसानी से थोड़ा सा और कट जाए। यदि आपके पास एंगल ग्राइंडर नहीं है तो इसे आप पेचकस की मदद से भी काट सकते हो। पेचकस की मदद से किस तरीके से हमें काटना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। लेकिन ये जब थोड़ा सा कट जाए तो उसे आप हेक्सा ब्लेड्स की मदद से इसे पूरा काट सकते हो। जब इसमें हेक्सा ब्लेड अंदर घुस जाए तो आप आसानी से इसे हेक्सा ब्लेड से कट कर सकते हो। इसीलिए मैं पहले एंगल ग्राइंडर से इसे थोड़ा सा कट कर लिया। और इसका ऊपर वाला जो है उसका साइज बहुत ही छोटा है, उसमें हेक्सा ब्लेड भी नहीं घुसेगा। इसे हमें पेचकस की मदद से कट करना है। हमें ऐसा पेचकस लेना है जिसका जो माउथ है वो शार्प होना चाहिए और उसी की मदद से हम इसे कट करेंगे। एक लकड़ी रख देंगे इसके ऊपर और पेचकस की मदद से इस तरह से जब हम काटेंगे तो ये आसानी से कट जाएगा। और यहाँ पर जो हम पेचकस पेचकस यूज करेंगे उसका जो माउथ है बहुत ही ज़्यादा शार्प होना चाहिए, नहीं तो ये ठीक से नहीं कटेगा, टूट जाएगा। ये आप देख सकते हो ये कट गया। अब हम इस fan regulator को यहाँ पर रख के इसमें होल कर देंगे ताकि यहाँ पे हम दो स्क्रू को लगा सकें और स्क्रू को लगा के हम इसे अच्छे से टाइट कर लेंगे। यहाँ पर पहले हम एक नोट कर लेंगे कहाँ पे हमें होल करना है और कोई भी पतला चीज़ से इसे हम होल कर देंगे। यहाँ पे होल हो चुका है। तो चलिए अब हम इस इस फ्यूज को भी और यहाँ पे जो fan regulator है दोनों को टाइट कर लेते हैं अच्छे से। और यहाँ पर जितना भी स्क्रू है यदि कोई ढीला हो तो उसे अच्छे से आपको टाइट कर लेना है। उसके बाद हम चलते हैं इसका Wiring आपको दिखाते हैं। तो चलिए अब हम इस बोर्ड को ले चलते हैं जहाँ पर ये बोर्ड लगा हुआ था। अब हम इसके Wiring को कनेक्शन को सीखेंगे किस तरीके से हमें Wiring का कनेक्शन करना है।
और किस तरीका से हम Wiring कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखो ये, ये जो राइट साइड में ऊपर में जो कंपोनेंट है वो फ्यूज है। तो सबसे पहले हमें फ्यूज में वायर लगाना है। तो कोई भी जो बोर्ड होगा उसमें मेन वायर जो होगा वो सबसे मोटा होगा और लाल कलर का होगा। मेनली इसी तरह इसी तरीका से Wiring किया जाता है। जो सबसे मोटा वायर होगा और लाल कलर का वायर होगा वो फेज वायर होगा, उसमें जिसे live wire आप कहते हो या फिर आप इसे टेस्टर से भी चेक कर सकते हो। और उसका जो दूसरा पॉइंट होगा फ्यूज का, उससे हमें एक वायर ले जाना है और उसे हमें इंडिकेटर में लगाना है। इसमें भी हमें मोटा वायर लगाना है या फिर आप कोई भी वायर लगा सकते हो। तो इसमें एक वायर इसके फ्यूज के नीचे वाले पॉइंट में लगा के इसे हमें इंडिकेटर के एक किसी भी पॉइंट में लगा देना है, ऊपर वाले या फिर नीचे वाले किसी भी एक पॉइंट में लगा देना है। और यहाँ पर जो हम स्क्रू को टाइट करेंगे अच्छे से टाइट करेंगे, यदि यदि ये ढीला रहता है इसी के कारण स्पार्क होने के कारण आग लगता है। यहाँ से हम यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ से एक वायर ला के हम सारे switch के नीचे वाले पॉइंट को कनेक्ट कर देंगे आपस में इस तरीका से। अब हम एक छोटे से वायर को लेके switch के ऊपर वाले पॉइंट से प्लग के एक पिन में लगा देंगे। प्लग के उस पिन में लगाना है जिसपे लाइव लिखा हुआ हो। हर एक प्लग के ऊपर लाइव या फिर न्यूट्रल लिखा हुआ रहता है। live wire का कनेक्शन करने के बाद उसमें जो सबसे मोटा वायर होगा वो पीला कलर का भी हो सकता है या फिर ब्लैक कलर का भी हो सकता है, वो न्यूट्रल वायर होगा। और उसे प्लग के दूसरे पिन में लगाना है जहाँ पर न्यूट्रल लिखा होगा। इसे हमें लगा देना है और अच्छे से इसमें भी टाइट कर देना है। और इसमें जो आप वायर लगाओ तो पूरा इस इसमें जो जितना भी वायर है मेटल है उसे इसके प्लग के पूरे अं-, अंदर लगा के पूरा अंदर जब चले जाए उसके बाद इसका स्क्रू को टाइट करना है, या फिर कोई कोई थोड़ा सा लगा देता है और इसके स्क्रू को टाइट कर देता है। इसी इसके इसके कारण बाद में ये ये जो वायर है वो निकल जाता है। इसे हमें अच्छे से लगा देना है। फिर इसी न्यूट्रल वायर से एक वायर लेना है और उसे हमें इंडिकेटर के दूसरे पिन में लगा देना है। ये जितना भी न्यूट्रल वायर है उसे एक जगह लगा के टेप मारा हुआ है, वहीं से ये वायर आया है। आप ये मत समझना कि हम ये वायर कहाँ से लाए हैं। इसे आप न्यूट्रल न्यूट्रल में कहीं कहीं से भी लगा सकते हो इंडिकेटर में। अब हम fan regulator का कनेक्शन करेंगे। तो ये है फैन का वायर, exhaust fan का ये वायर है। इसमें हम गांठ बांध दिए थे पहले से ही ताकि ये पता चल जाए कि कौन सा फैन का वायर है। तो हम रेगुलेटर का एक कोई भी एक वायर लेंगे और उसे हम फैन के फैन के वायर में जोड़ देंगे और इसका जो दूसरा वायर है fan regulator का दूसरा वायर उसे हम switch में लगा देंगे। जिस switch को आप फैन का बनाना चाहते हो तो उस switch में हम लगा देंगे और इसे लगा के हम इसके स्क्रू को भी हम अच्छे से टाइट कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे दो switch बच गया और दो बल्ब बच गया। तो उसके बाद जो बल्ब को आप दो जो switch में लगाना चाहते हो वहाँ पर लगा के उसका स्क्रू को टाइट कर देना है। अब यहाँ पे आप देखो दो वायर बच गया है, दोनों बल्ब का है और यहाँ पे इस साइड में दो switch बचा है। तो इस तरीका से यहाँ पे वायर नहीं पहुँच रहा है तो इसके बोर्ड को हमें पलटना होगा। पलट के इसके बाद हम यहाँ से लगा देंगे। आपको चेक कर लेना है कि आप कौन सा बल्ब को कौन सा switch बनाना चाहते हो, या फिर आप किसी में भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और इसे लगाने के बाद इसका स्क्रू को टाइट कर देंगे और स्क्रू को टाइट करने के बाद हम इस बोर्ड को भी यहाँ पर लगा देते हैं। उसके बाद मैं आपको चेक कराऊंगा कि इसका सारा switch सब काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। इसका जो हम fan regulator लगा रहे हैं वो सही से काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। ये लग गया है। चलिए अब हम इसके स्क्रू को टाइट कर देते हैं और अच्छे से लगा देते हैं। हम इसमें लाइन दे दी है और ये देखिए अब काम कर रहा है, इसका बल्ब भी काम कर रहा है, सारा बल्ब। अब चलिए हम इसका फैन को ऑन करके दिखाते हैं आपको। फैन को ऑन कर दिए और इसका fan regulator देख रहे हो। अभी अभी ये बहुत ही धीरे धीरे चल रहा है और इसका आप आवाज़ सुनना, ये अभी बहुत ही कम आवाज़ कर रहा है क्योंकि ये बहुत ही धीरे धीरे चल रहा है। अब हम इसका स्पीड को धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं, उसके बाद आप इसका आवाज़ सुनना। हम इसका जो रेगुलेटर है उसको धीरे धीरे स्पीड को बढ़ा रहे हैं।